एक बार एक प्रसिद्ध महात्मा के पास एक व्यक्ति आता है और कहता है महात्मा मुझे आपसे एक प्रश्न पूछना है महात्मा ने कहा पूछो क्या प्रश्न है तुम्हारा व्यक्ति ने कहा हम सभी लोगों के पास दो हाथ, दो पैर, एक दिमाग और 24 घंटे का समय होता लेकिन कुछ थोड़े से लोग बहुत ज्यादा सफल हो जाते हैं सभी उनकी इज़त करते हैं, उनसे दोस्ती करना चाहते हैं, उनके साथ समय बिताना चाहते हैं लेकिन ज्यादातर लोग सिर्फ सफलता की चाहत नहीं है, और एक सामान्य जीवन जी कर ही इस दुनिया को अलविदा बोल देते हैं, तो आखिर ऐसा क्यों होता है? क्या फर्क है दोनों प्रकार के लोगों में, व्यक्ती का प्रशन सुनने के बाद महात्मा मुस्कुराएं और बोले सफल और सफल व्यक्ती में केवल एक ही चीज़ का फर्क होता है, और वो है उनकी आद्दें तुम हर रोज क्या चुनते हो, इसी से निश्चित होता है कि तुम क्या बनोगे? अगर तुम आराम, आलस्य और छोटे कामों को चुनते हो, तो असफलता निश्चित है लेकिन अगर तुम हर रोज मेहंत, अनुशासन, लगन, चुनोती और मुश्किल कामों को चुनते हो तो तुम्हारी सफलता भी निश्चित है लेकिन दुर्भाग्य से ज्यादातर लोग अन्जाने में ही अपने आसपास के माहौल माता पिता और लोगों की बजहे से ऐसी आत्तों और दिंचर्या के साथ बड़े हुए हैं जो उन्हें सफल होने से रोकती हैं और ऐसा इंसान नहीं बनने देती जैसा वो बनना चाहते ज्यादातर लोग सिर्फ खाने, पहनने, घूमने, छोटे मोटे काम करने और फिर मर जाने तक के बारे में सोच पाते हैं क्योंकि वो लोगों को यही सब करते देखते बड़े हुए हैं तो ऐसे लोगों की जिन्दगी में चमतकारिक बदलाव केवल तभी आ सकते हैं जब वो अपनी सोच, दिंचर्या और रोज की आद्तों में बदलाव लाएं व्यक्ति ने कहा महात्मन आपने आद्तों के महत्व के बारे में बात की तो क्या आप मुझे ऐसी पांच आदतों के बारे में बता सकते हैं जिन्हें अपनाने से मैं न केवल आर्थिक रूप से सफल बनू, बलकी शारिरिक और मानसिक रूप से मजबूत बनू, समाज में मेरी इज़त हो, लोग मेरे काम से प्रेणा ले और आने वाली पीही के लिए मैं एक अच्छा उदाहरन पेश कर सकूँ. महात्मा ने कहा, बिलकुल, आज मैं तुम्हें जिन पांच आदतों के बारे में बताने जा रहा हूँ, उनका प्रभाव तुम्हें तुरंक नहीं दिखेगा, लेकिन अगर तुम इन पांच आदतों को अपने जीवन का हिस्सा बना लेते हो, तो तुम दुनिया के 99% लोगों से हमेशा आगे रहोगे, और सफलता तुम्हारे कदम चुमेगी महात्मा ने कहना शुरू किया पहली आदत अपनी सुभा का नियंत्रण अपने हाथों में लो, हर सुभा हमारे पास दो विकल्प होते हैं, पहला की हम सोते हुए लगातार सपने देखते रहें, या फिर सु से सोकर उठते हैं, उसके बाद भी अपना सुभा का बचा हुआ समय फालतु के कामों जैसे इधर उधर घूमना या बैठकर दोस्तों या घर वालों के साथ गप्पे मारने में निकाल देते हैं, और यह एक असफल वो शिकायत करने वाले व्यक्ती की पहली निशानी है, ल इसके बाद 20 मिनट का ध्यान करो, यह तुम्हें दिन भर शान्त और प्रसन्नचित रखेगा, कम से कम 30 मिनट रोज व्यायाम करो, इससे तुम्हारा शरीर ताकतवर और उर्जावान बनेगा, यह तुम्हारे आत्म विश्वास को बढ़ाता है, रोज सुभा 15 मिनट सूर्य की रोशनी शरीर पर पढ़ने दू, ऐसा करना तुम्हें निरोगी रखने के साथ, साथ तुम्हारी निराशा भरी मानसिक्ता को कम कर तुम्हारे अंदर आशा और उम्मीद बढ़ाता है, रोज सुभा कम से कम 30 मिनट से एक घंटे का समय उस काम के बारे में पढ़ने या सी कर देगा, सुभा के 5 घंटे सबसे ज्यादा पूरजाबान होते हैं, इसलिए इस समय किसी दूसरे के हाथ मत आओ, सुभा के इस समय को खुद को बहतर बनाने और अपने लक्षियों को कूरा करने में लगा, दिन के सबसे मुश्किल काम को सुभा सुभा ही खत्म करने की इन आद्तों को अपनाना इतना आसान नहीं है, इसके लिए पहले हमें अपना माइंड सेट डेवलप करना पड़ेगा और सुभा जल्दी उठने के लिए आपके माइंड सेट को डेवलप करने में आपकी हेल्प करेंगे, महात्मा ने कहा, दूसरी आदत हर किसी के लिए हर समय उपस्थित रहना बंद करो, अगर तुम हर किसी के लिए आसानी से उपलब्ध हो जाते हो, तो इसका मतलब है कि तुम्हारे जीवन में कोई बड़ा लक्ष नहीं है, ऐसा करके तुम लोगों की नजरों में अपना मूलिक हो देते हो, लोग तुम्हें गंभीरता से नह समय का उप्योग कर रहा है, और तुम सभी के लिए आसानी से उपलब्ध हो, तो तुम कभी भी एक प्रभावशाली व्यक्ति नहीं बन सकती, तुम्हारी इस कमी की वजह से लोग तुम्हारी अच्छाईयों पर भी ध्यान नहीं देंगे, और तुम्हें हलके मिलेंगे, ल जान रखो सूरज की अनुपस्थिती में ही लोग उसकी कीमत को जान पाते हैं, जितनी लंबे समय तक बरसात के बादर रहेंगे, उतनी ही ज्यादा लोगों के अंदर सूरज को देखने की चाहत बढ़ेगी, गर्मी में ज्यादा धूप के कारण लोग जी सूरज को नापस प्रथित रहना है क्योंकि तुम अपने समय की इज़्जत करते हो और अपने काम को लेकर गंभीर हो। महात्मा ने आगे कहा, तीसरी आदत जल्दी निर्नय लेना सीखो। और हर संभावित विकल्प के बारे में विचार करेगा, तब तक एक निर्नायक व्यक्ती निर्नय लेकर काम भी शुरू कर चुका होगा और जरूरत पढ़ने पर खुद को या अपने योजना को बदल चुका होगा। इसलिए निर्नायक बनो तुरंत निर्नय करने की काबि जानकारी निर्नायक विच्वास और हिन्मत की जरूरत पढ़ती है। लेकिन जल्दी निर्नायक लेने का फायदा यह है कि किसी भी समय जरूरत पढ़ने पर हम बदलाव कर सकते हैं। अकसर लोग यह कहते हैं कि जानकारी एक ताकत है लेकिन ये हर समय सही नहीं है। ज्यादा जानकारी तुम्हें नुकसान पहुँचा सकती है। अगर तुम अपना बहुत ज्यादा समय जानकारी इकठा करनी, सोचने और योजना बनाने में लगा रहे हो तो इसका मतलब है कि तुम सबसे कम समय उस काम को करने में लगने वाले हो। इसलिए किसी भी काम के बारे में ज्यादा जानकारी इकठा करने की ज़रूरत नहीं है. कुछ समय लेकर ठीक से सोच लो, लेकिन जब एक बार निर्नय ले लिया तो उसी के साथ चिपके रहो जब तक की उसे बदलना बहुत ही ज़रूरी ना हो जाए. जल्दी लिया गया अधूरा निर्नय भी वो सही निर्नय से ज्यादा सही है जो समय निकलने के बाद लिया गया है. रोज मर्रा के ज्यादातर निर्नय उससे भी कम समय में दिये जा सकते हैं. जितना समय हम उन्हें देते हैं जल्दी निर्नय लेना. सीखने का केवल एक ही तरीका है कि जीतने हो सके, उतने ज्यादा निर्णै लो और उनसे सीखो ना की सिर्फ जानकारी लेते रहो और सोच विचार कर खुद को एक समझदार व्यक्ति बनने का इंतजार करते रहो चौथी आदत सही त्याग करना सीखो तुम चाहो या ना चाहो तुम्हें हमेशा किसी ना किसी चीज का त्याग करना ही पड़ेगा अगर तुम अपने लक्षे के लिए त्याग नहीं करते तो तुम्हें अपने लक्षे का त्याग करना पड़ेगा जब तुम अपना समय बरबाद कर रहे होते हो, तब भी तुम अपने संभावित सुनहरे भविश्य का त्याग कर रहे होते हो इसलिए तुम्हें सही चीज को छोड़ना आना चाहिए अगर तुम्हें सफल होना है, तो कई बार तुम्हें अपने मित्रों का त्याग करना पड़ेगा जो तुम्हें पीछे खीचते हैं तुम्हें कुछ समय के लिए अपने आराम पसंदीदा खाने, धर और रिश्टेदारों का भी त्याग करना पड़ सकता है लेकिन यह त्याग हर समय आसान नहीं होता, खास कर जब तुम जबान होते हो तो तुम्हें लगता है कि मैं अपने आराम और खुशी को क्यों छोड़ू लेकिन सच्चाई यही है कि तुम्हें अपने आज के आराम और खुशी से आगे कुछ नहीं मिलने वाला सिवाय दुख और पश्चाताग की लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि तुम्हें हमेशा ही त्याग करना पड़ेगा और तुम्हारा पूरा जीवन निरस हो जाएगा यह त्याग सिर्फ कुछ समय के लिए लेकिन एक बार जब तुम सफल हो जाओगे तो तुम्हें उतने त्याग नहीं करने पड़ेंगे जिसने तुम्हें आज करनी पड़ रही है लेकिन समस्या यह है कि ज्यादातर लोगों को तुरंत ही खुशी और सफलता चाहिए जो उन्हें आज छोटे मोटे त्याग करने से भी रोकती है लेकिन त्याग का दूसरा पहलू यह भी है कि एक इनसान के रूप में तुम अपने क्षमता तक पहुँच सकते हो और वो सब कुछ हासिल कर सकते हो जिसके तुम सपने देखते हो इसी लिए सही चीजों का त्याग करना सीखो महात्मा ने आगे कहा पांचवी आदत अनुशासित रहो जितनी भी बाते अभी तक मैंने बताई है वो सब बेमतलब है अगर तुम्हारे अंदर अनुशासन नहीं है तो हर इंसान अनुशासन के महत्व को जानता तो है लेकिन वो फिर भी अनुशासित नहीं रह पाता तुम खुद के प्रती इमानदार हो तो यह बहुत आसान है। तुम हर रोज वह काम करना शुरू कर दो जो तुम्हें लगता है कि तुम्हें करना चाहिए, फिर चाहे तुम्हारा वो करने का मन कर रहा हो या ना कर रहा हो। शुरुवात अपने बिस्तर से करो। सुबह जैसे ही नेंद खुली की तरह पड़े रहने की बजाए तुरंत बिस्तर छोर दो, कसरत करो, इसनान करो, ध्यान करो, फिर अपने सबसे जरूरी काम करो। अनुशासन हमें हमारे लक्षे की और केंद्रित रखता है। हमारा खुद पर नियंतरन बढ़ता है। हम विपरीत परिस्थिती में भी खुद को शान्त रख सकते हैं। अनुशासन एक धागे की तरह होता है। जितनी बार लपेटोगी, उतना मजबूत होता चला जाएगा। अनुशासन की कमी हमारे आत्म विश्वास को भी कमजोर बनाती है और कमजोर आत्म विश्वास के साथ कोई भी इनसान अपना सरवश्रिष्ट नहीं कर सकता। इसलिए अपने अंदर की कमजोरियों के खिलाफ लड़ते हुए रोज अपने अनुशासन को मजबूत करते चले जाओ, क्योंकि अनुशासन के द्वारा ही दूसरी अन्या आत्तों का अपनी सफलता के लिए उप्योग किया जा सकता है।